नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel DEAR GURUJI 2.0 पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को प्रातः समय सात बजे आप सभी को जो पॉलिटी की क्लास मिलती है तो उसी की सीरीज में आज आपको एक नया क्लास है जो कि आज अन्य टॉपिक्स पर होंगे। और ये सभी आज के जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके बीएड एग्जाम में आप इसको अगर पिछले कई सालों का क्वेश्चन पेपर देखें तो आपको जरूर इन टॉपिक्स में एक दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्लास आप लोग बहुत ही ध्यान से देखिएगा, ठीक है, और हो सके तो कुछ जरूरी पॉइंट्स की नोट्स भी बना लीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो है हमारे कॉलेज जो DEAR GURUJI 2.0 चैनल और DEAR GURUJI जो आर्यन सर करके एक चैनल है, इन दोनों चैनलों पर कौन सी क्लास कितने बजे ली जाती है इसका पूरा यहाँ पर देखिए टाइम टेबल बनाकर जारी कर दिया गया है, तो जिससे आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो और कोई भी कंफ्यूजन ना हो। इसके लिए देखिए हमने पूरी बारीकी से हर एक चीज़ों को यहाँ पर आपके सामने रख दिया, ठीक है, कि कौन से चैनल पर किस चीज़ की क्लास कितने बजे ली जाएगी। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ अगर आप लोग अभी तक DEAR GURUJI 17 करके जो Telegram चैनल अगर उससे नहीं जुड़े हैं तो जाके जरूर जुड़ जाइए, जहां आपको सभी लेटेस्ट जानकारियां और पीडीएफ जो फ्री में, बिल्कुल फ्री में दिया जाता है आपको मिल जाएगा, जिससे आपको ना कोई एक्स्ट्रा बुक खरीदने की जरूरत है, ना ही किसी अन्य झंझट की जरूरत है। ठीक है, और आप लोग Instagram पर DEAR GURUJI करके जो एक पेज है उसे जरूर फॉलो करें। ठीक है दोस्तों, आइए आप सभी के लिए एक और जरूरी अनाउंसमेंट है। अनाउंसमेंट ये है कि आप लोग जरूर से जरूर जो है ये जो ऐप है जिसे मैं पहले से बताता चला आ रहा हूं कि जो DEAR GURUJI ऐप करके उसे जरूर डाउनलोड कर लें। और यहाँ देखिए इस ऐप पर ऐसा नहीं है कि यूं ही मैं आपसे कह रहा हूं, क्योंकि यहाँ पर आपको देखिए Hindi Test सीरीज पे करीब 1200 से प्लस एमसीक्यूज, Reaasoning test सीरीज पे 1200 प्लस एमसीक्यूज, और साथ ही साथ हिंदी थ्योरी पर एक पूरी बुक है जिसमें एमसीक्यूज भी है। ऐसा नहीं केवल आपको थ्योरी मिलेगा, उस थ्योरी को आप देखिए कितना याद कर ले उसके लिए एमसीक्यूज भी हैं। और साथ ही साथ ये पूरी जो टेस्ट सीरीज टाइप में बनाई गई है एमसीक्यूज, ये आपके जैसे आप बीएड का जो एग्जामिनेशन पैटर्न होता है जैसे उसमें माइनस मार्किंग होती है, सेम उन सब चीजों को ध्यान में रखकर ही ये टेस्ट सीरीज बनाए भी गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करना चाहते हैं और आप लोग अपने आप को आकलन करना चाहते हैं तो आप इन सब टेस्ट सीरीज को जरूर लें। ठीक है, और भूलिएगा मत DEAR GURUJI ऐप करके आप लोग जरूर से जरूर डाउनलोड करें। ठीक है दोस्तों, और कुछ लोगों ने किया, आप उनसे भी पूछ सकते हैं कि कितना अच्छा है। ठीक है, चलिए आज की क्लास को यहां से चालू करते हैं। और मैं कौशल गुप्ता आप सभी के सामने एक बार फिर से, आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है केंद्रीय मंत्री परिषद। जी हां दोस्तों, आज का टॉपिक है केंद्रीय मंत्री परिषद, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। यहां पर मैं किसकी बात करूंगा? यहां पर मैं केंद्र सरकार के मंत्रियों की बात करूंगा। ठीक है, यहां पर केंद्रीय का मतलब है केंद्र सरकार के मंत्रिमंडल की मैं बात करूंगा। ठीक है, चलिए आज की क्लास को चालू करते हैं।
अब आज की क्लास में देखिए जितने मेन मेन पॉइंट्स है बहुत ही जरूरी है, इसलिए कोई लोग ना क्लास को बीच में छोड़िएगा ना क्लास से यूं ही जाइएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है, ठीक है। यहाँ पर केंद्र सरकार का प्रमुख से मतलब ये है कि हम, ये हमारे जो भारत में जो संसदीय प्रणाली में जो सरकार होती है उसका प्रमुख प्रधानमंत्री ही होता है, ठीक है। चलाया हमारे यहाँ राष्ट्रपति के नाम से जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति मैंने बताया कि राष्ट्रपति कई चीजों की नियुक्ति करता है, जैसे राज्यपाल की नियुक्ति करता है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, मंत्रिमंडल की नियुक्ति करता है और तमाम यूपीएससी, कैग, इन सब चीजों की नियुक्ति करता है। ये मैंने राष्ट्रपति वाले वीडियो में आपको पहले ही बताया हुआ है, उसको अगर आपने नहीं देखा जरूर देखें क्योंकि बहुत जरूरी है वो भी, ठीक है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री। लेकिन सारे कामकाज किसके नाम पर होते हैं? राष्ट्रपति के नाम पर, ठीक है। चलिए अब इसी साथ अगले पॉइंट पर आते हैं। देखिए हर पॉइंट जरूरी वो भी मैं आपको बताता चल रहा हूं और रिपीट भी मैं करूंगा जिससे आपको बढ़िया से याद हो जाए इसी वीडियो में। प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु आपकी 25 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं तो कम से कम पहले 25 साल के तो हो जाइए, ठीक है। और उसके बाद यदि प्रधानमंत्री के उच्च सदन के सदस्य हैं तो आप विश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में मत नहीं दे सकते। यहाँ पर देखिए उच्च सदन का मतलब क्या? उच्च सदन का मतलब है राज्यसभा, कि जो उच्च सदन होता है उसे राज्यसभा कहते हैं और जो निच निम्न सदन होता है या उसे क्या कहते हैं? लोकसभा, ठीक है। तो यानी कह रहा अगर जो भारत के प्रधानमंत्री हैं अगर वो लोकसभा के सदस्य हैं, ठीक है, तो आप अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में मत नहीं दे सकेंगे, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव आपको मैं संसद वाले टॉपिक में बताऊंगा काफी अच्छे से, क्योंकि वरना ये वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, एक अलग टॉपिक है और फिर इसके लिए आपको पूरा मुझे समझाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो बस आप जान जाइए कि एक अविश्वास प्रस्ताव सरकार के खिलाफ लाया जाता है, इस चीज को जान लीजिए, जो सीधे सीधे प्रधानमंत्री को चुनौती देता है, ठीक है, और ये विपक्ष द्वारा लाया जाता है, ठीक है, समझ गए। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो उसमें वोटिंग कराई जाती है, अगर अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो सरकार ये माना जाता है कि गिर जाती है, ठीक है, यानी कि सरकार माइनॉरिटी में है, उसके पास नंबर नहीं है। तो इस स्थिति में हर व्यक्ति को अपना मतदान देना होता है, लेकिन अगर वो उच्च सदन में लाया गया होता है तो प्रधानमंत्री अपना ये जो है मत नहीं दे सकते, ठीक है। फिर अगला पॉइंट कहता है कि जो संसदीय शासन व्यवस्था में जो है वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के हाथ में होती है। मैंने आपको फिर कहा ना कि हमारे सारे काम तो किए जाते हैं राष्ट्रपति के नाम पर, लेकिन करता कौन है? ये प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है, ठीक है। आप देख रहे होंगे जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वहां पर सारे कामकाज जो नरेंद्र मोदी जी द्वारा है उन्हीं द्वारा किए जाते हैं, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि कहने को जो है सरकार में कई मंत्री कई लोग हैं, लेकिन पूरी सरकार को चला सिर्फ दो लोग रहे, उनमें कौन है? एक हमारे प्रधानमंत्री जी हैं और एक गृह मंत्री जी हैं। तो यानी कि सब कुछ शक्ति किसके हाथ में होती है? प्रधानमंत्री के हाथ में। और ये भी बता देना चाहता हूं कि जो गृह मंत्री का पोस्ट होता है वो संसदीय प्रणाली में नंबर दो का पोस्ट माना जाता है, ठीक है। और उसके बाद माना जाता है नंबर तीन पर रक्षा मंत्री का पोस्ट, ठीक है। टॉप थ्री पूछे कि अगर बताइए तो सबसे पहले प्रधानमंत्री, फिर गृह मंत्री, फिर रक्षा मंत्री, ठीक है। चलिए जो जो जरूरी पॉइंट है मैं हर हर पॉइंट पे आपको बताता चलूंगा, जिससे आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। अब देखिए यहां पर देखिए अविश्वास प्रस्ताव के बारे में मैंने आपको बता दिया कि क्या है कैसे है, ठीक है, उसको रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर कह रहा है कि अगर अविश्वास प्रस्ताव अगर लाना हो तो लोकसभा में अगर हमें लाना हो तो कम से कम कितने लोगों द्वारा एक पास होना चाहिए, तो 50 लोगों का समर्थन मिनिमम होना चाहिए। अगर उनचास लोग भी हों तो आप लोग अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकते। ऐसा नहीं है कि चाहे जो ले आए, नहीं, उसकी भी एक प्रक्रिया, वरना ऐसे तो रोज सरकार का झूठ मूठ का टाइम जो है बेकार जाएगा अविश्वास प्रस्ताव में। तो उसके लिए पहले कम से कम इतने लोगों की जरूरत पड़ती है, ठीक है, तब जो है ये अविश्वास प्रस्ताव पट, सदन के पटल पर रखकर आगे बढ़ता भी है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि जो भारत का प्रधानमंत्री होता है वो समानता किस सदन का होता है। देखिए समानता जो होता है वो लोग राज्यसभा लोकसभा का माना जाता है। किसका? लोकसभा का। लोकसभा माने नीचे सदन का। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर वो राज्यसभा का तो नहीं बन सकता, राज्यसभा का भी बन सकता है। उदाहरण के लिए आप ले लीजिए जो हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे वो राज्यसभा से ही हमारे जो है चुनकर प्रधानमंत्री बने थे, ठीक है। ये इसलिए होता है बेसिकली कि देखिए जो कुछ लोग होते हैं जो चुनाव नहीं लड़ते, ठीक है, जैसे अब हमारे एक्सी आप ये माना जाता है कि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी एक एक्सीडेंटल पीएम थे, ठीक है। आप ऊपर उनके ऊपर जो मूवी बनी उसको भी अगर आप टाइटल देखिएगा तो उसमें भी the accidental prime minister of India, ठीक है। तो ये माना जाता है, तो ऐसे लोगों को चुनाव लो भाई आप करा नहीं सकते, तो इन लोगों को राज्यसभा के जरिए भेजा जाता है, ठीक है। यानी कि लोकसभा राज्यसभा दोनों जा सकते हैं और प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन सामान्यतः वो लोकसभा से बनते हैं। जैसे आप अगर हिस्ट्री उठा के देखेंगे भारत का प्रधानमंत्री पद के लिए तो मैक्सिमम आपको सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट आपको मिलेंगे जो लोकसभा के जरिए ही बने, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिएगा कि लोकसभा ही है, लेकिन राज्यसभा भी लिखा तो गलत नहीं है, सामान्यतः जब बात करते तो लोकसभा है, ठीक है। फिर देखिए हमारे अनुच्छेदों की बात हो रही है तो अनुच्छेद 75 को आप जो है इस केंद्रीय मंत्रिमंडल में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मतलब अगर केंद्रीय मंत्रिमंडल की बात करेंगे जान लीजिए उसकी जान है अनुच्छेद 75, ठीक है। अब क्यों जान है? क्योंकि प्रधानमंत्री और जो अन्य मंत्रियों की जो नियुक्त होती है और मंत्रिपरिषद का जो आकार होता है एवं उत्तरदायित्व का निर्धारण, मतलब कि जैसे आप जान लीजिए कि जैसे प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, यानी कि जो नियुक्ति होगा वो भी अनुच्छेद 75 के अंतर्गत आता है। मंत्रिपरिषद का आकार, आकार का मतलब कितना नंबर होगा, ठीक है, जैसे नंबर होगा और कौन किस पोस्ट पर होगा। जैसे आप अभी मैं आपको बताऊंगा कि मंत्रिपरिषद में कई पोस्ट होते हैं, जैसे एक तो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री होता है, उसके बाद देखेंगे राज्य मंत्री होता है, एक होता है स्वतंत्र प्रभार मंत्री, तो ये सब उसका आकार कैसा हो ये भी अनुच्छेद 75 के अंतर्गत आता है। उसके बाद उत्तरदायित्व, उत्तरदायित्व का मतलब क्या होता है कि उन्हें कौन कौन सी जिम्मेदारी मिलेगी, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आप रक्षा मंत्री है तो आपके ऊपर अलग जिम्मेदारी होगी, अगर आप गृह मंत्री है तो आपके ऊपर अलग जिम्मेदारी होगी, तो उन उत्तरदायित्व का निर्धारण भी अनुच्छेद पचहत्तर द्वारा किया जाता है। यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल की अगर जान कोई है तो वह अनुच्छेद पचहत्तर, ठीक है। इसको आप लोग बहुत ही अच्छे से याद कर लीजिए और ये मेरे ख्याल से बहुत ही इजी है और हर बार पूछने जाने की गुंजाइश भी बनी रहती है, क्योंकि इजी भी है और आप लोग इंपॉर्टेंट भी इसी वजह से। फिर देखिए जो मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित, अभी अनुच्छेद 75 कह रहा था ना कि आकार के निर्धारण, ठीक है, लेकिन ये कह रहा है कि देखिए इक्यानवे संशोधन द्वारा, यहाँ पर ध्यान दीजिए जो इक्यानवा संविधान संशोधक 2003 में लाया गया था उसमें यह स्पष्ट कर दिया गया था कि कुल प्रधान मतलब जो प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की संख्या 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए आपके प्रेजेंट टाइम में कुल कितने, मान लीजिए एग्जांपल ले लीजिए हमारे यहाँ पे 500 सांसद का जो है, ठीक है, 500 सांसद, ये लोकसभा की बात हो रही है, राज्यसभा में मत ध्यान दीजिए, केवल लोकसभा की बात हो रही है, 500 है तो 500 का 15% कितना होगा, 75, ठीक है, यानी कि अब हमारे भारत में 75 से ज्यादा प्रधानमंत्री को लेकर, यानी कि चौह-, एक प्लस चौहत्तर प्रधानमंत्री और प्लस अन्य लोग मिला के 74 मंत्री परिषद में, जिसमें आपके कौन कौन है, कैबिनेट मंत्री है और स्वतंत्र प्रभार मंत्री है, राज्य मंत्री है, सबको मिलाकर 74 ज्यादा नहीं होना चाहिए और एक प्रधानमंत्री 75। समझ गए ना कि 15% कहां से आया, लोकसभा की कुल संख्या का, लोकसभा में जितने सांसदों की संख्या निर्धारित की गई है उसका कुल संख्या का 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और कितने कौन से संशोधन द्वारा आया था, इक्यानवा संविधान संशोधन द्वारा, जो कौन से सन में लाया गया था, 2003 में, ठीक है। I think ये पॉइंट आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया कि क्या है 15% का मतलब क्या है और क्या किससे संबंध है इसका, ठीक है। उसके बाद यहां आप देख लीजिए कि यहां पर यह कह रहा है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति प्रधान जो मंत्री परिषद बन सकता है या आपको मान लीजिए वो प्रधानमंत्री तक बनना चाहता है तो वो बन सकता है, लेकिन उसका मान लीजिए वो किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, ना लोकसभा का सदस्य है ना वो राज्यसभा का सदस्य है, क्योंकि आपको जाता है कि वो कहीं ना कहीं का सदस्य तो होना जरूरी है। तो अगर वो सदस्य नहीं है और बन जाता है तो, तो ऐसी स्थिति में वो बन सकता है, लेकिन वो अधिकतम छह माह तक के लिए बन सकता है, ठीक है। अगर वो छह माह तक किसी सदन को नहीं जो है शामिल होता है किसी सदन में, तो वह उस पद पर नहीं बने रह सकता, ठीक है। इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा कि कोई भी पद ऐसा, देखिए हमारे इंडिया में यही तो खासियत है कि आप ऐसा नहीं है कि आपको पहले चुनकर आइए तभी बनना, नहीं, आप अगर चुनकर नहीं भी आए तो आप बन सकते हैं, लेकिन आप एक निश्चित समय तक बनेंगे और निश्चित समय के अंदर आपको उसमें शामिल होना है। वो निश्चित समय कितना, छह माह, छह माह के अंदर आपको हर हाल में शामिल हो जाना है। आप सभी इस पॉइंट को अच्छे समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो इसको लेकर तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आ जाइएगा, वहां पर भी मैं आपकी थोड़ी हेल्प कर दूंगा। उसके बाद कह रहा है मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं इसको स्टार मार्क कर रहा हूं, ये आपको पूछ सकता है, ये काफी एग्जाम्स में पूछ सकता है, पूछा जाता है कि जो मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद माने क्या होता है, मिनिस्टर ऑफ काउंसिल, ठीक है, वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है। मतलब जैसे आपके जो मान लीजिए रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, वो किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, तो वो किसी और के नहीं बल्कि वो संसद के प्रति। संसद में कौन कौन आते हैं, मैंने आपको कई बार बता दिया है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति से हर बार बता रहा हूं कि संसद में राष्ट्रपति आते हैं, लोकसभा आता है, राज्यसभा आता है। तो संसद के प्रति माने यह तीन लोगों के प्रति उत्तरदायी होता है, कौन, मंत्रिपरिषद, ठीक है। और उसके बाद अगले पॉइंट क्या कह रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था जो मैंने अभी आपको बताया।
अगला पॉइंट ये कह रहा है कि किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। ठीक है, मतलब यह कहना चाह रहा है कि जो प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति, माने कि हमारे यहाँ तो फेडरलिज्म है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक ही केवल केंद्र का चलता है, हमारे यहाँ केंद्र का भी है प्लस राज्य का भी है। तो ये कहा जाता है कि, कि अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में यह कहा गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। यानी कि जो राज्य हैं, राज्य अपने यहाँ की जो उनके पास शक्तियां हैं संविधान द्वारा दी गई हैं, वो उन्हीं हद तक उपयोग कर सकती है जहां तक वो संघ के कामों पर हस्तक्षेप ना कर सकें। संघ माने कौन है? केंद्र सरकार। केंद्र सरकार के कामों में जहां तक वो हस्तक्षेप नहीं कर सकती हैं वहीं तक जो है राज्य सरकार के कार्यपालिका की शक्ति ठीक है। जैसे ही अगर राज्यपालिका की शक्ति और संघ के बीच में आती है तुरंत वहां पर संघ इनके ऊपर हावी हो जाता है। इस चीज को जानिए, आपको ये थोड़े में जानिए कि बाप बाप होता है, बेटा बेटा। अगर संघ से ये भिड़ने आते तो संघ इनका बाप है और संघ के आगे इनकी कोई हिम्मत नहीं रह जाती, ठीक है, बस वो कुछ हद तक ही इनके सामने बोल सकते। तो अनुच्छेद दो सौ सत्तावन इन्हीं से संबंधित है। इस अनुच्छेद दो सौ सत्तावन को याद करने का इतना जान लीजिए कि बाप बाप है, बेटा बेटा है, और ये किससे संबंधित है? अनुच्छेद दो सौ सत्तावन से, ठीक है। कुछ चीजें देखिए रटने की जरूरत नहीं, एक, एक आपको माइंड में थिंकिंग बनाने की जरूरत है कि अच्छा ये अनुच्छेद, हाँ इसमें बाप बेटे की बात हुई, ओ बाप तो हमारा केंद्र हो गया, बेटा हमारा राज्य हो गया, और केंद्र राज्य की बात हो रही है। बस इस हिसाब से आप इसको पढ़ लीजिए, आपको बहुत ही आसानी से अनुच्छेद भी याद हो गया होगा और समझ भी गया होंगे कि बाप बेटे क्या मतलब है। देखिए लाभ का पद मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो राष्ट्रपति बनने के लिए, उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्या नहीं होना चाहिए। तो क्या नहीं होना चाहिए कि office of, office of profit अलग चीज है, हाउस ये एक अलग चीज है। लेकिन मैंने आपको बताया था ना कि अगर आपको कोई भी सदस्य बनना हो भारत में, चाहे वो राष्ट्रपति हो, चाहे प्रधानमंत्री, चाहे कोई भी पद पे अगर आप बैठना चाहते हैं, तो आप किसी भी लाभ के पद पर नहीं हो सकते, ठीक है। और देखिए यहां पर वही कह रहा है कि लाभ का पद का मतलब क्या होता है, इसका निर्धारण जो है संसद एवं राज्य विधानमंडल, संसद माने हो गया लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानमंडल मतलब हो गया विधान परिषद और विधानसभा, इसके द्वारा निर्धारित किया जाता है, ठीक है। मतलब अगर वो कह देंगे कि भैया आप यहां बैठो, ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है, तो उस दिन से ऑफिस ऑफ प्रॉफिट हो गया। लेकिन अगर आप उसी जगह बैठे हो, कह रहे हो नहीं ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं है, तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होगा। यानी कि ये क्या है, कैसे है और क्यों है, हर चीज की निर्धारण संसद, संसद और राज्य विधानमंडल। इन्होंने कह दिया का से कबूतर तो का से कबूतर, अगर का से कह दिया कमल तो का से कमल, मतलब जो ये कहेंगे वही सच है, ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। उसके बाद अगला पॉइंट कह रहा है कि जो भारतीय राज व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था में जो कार्यपालिका है वो किसके अधीन कार्य करती है। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि इतना तो आप लोगों को होना चाहिए, अगर आप लोग भारत में रह रहे हैं तो भारत की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में जानना चाहिए। कार्यपालिका का मतलब क्या है? कार्यपालिका का मतलब है भी कार्यपालिका मतलब ब्यूरोक्रेट्स, जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं वो किसके अंतर्गत काम करते हैं? तो विधायिका। विधायिका मतलब क्या हो गया? जैसे विधायिका मतलब हो गया जो आपके ये क्या कहते हैं, जैसे कोई एक्ट हो गया, अगर कोई भी कार्यपालिका यानी जो भी ये एग्जीक्यूटिव होता है वो जो है एक्ट के अंतर्गत ही काम करता है ना, क्योंकि एक्ट कहता है कि हमें ये चीजें इस हिसाब से करनी है, तो वो एक्ट से आगे चल बढ़कर नहीं काम करता। इसीलिए तो हमारे यहाँ पे हर चीजों को करने से पहले उसके, उसके लिए एक एक्ट या बिल लाया जाता है, क्योंकि वो मान्यता देता है कि आप ये चीज कर सकते हैं, ठीक है। और ये चीज करता कौन है? कार्यपालिका, यानी कि इसके पास होने के बाद ही ये काम करता है, तो यानी कि ये इसके नीचे ही काम करता है, ठीक है। इस चीज को समझ गए ना आप। कार्यपालिका क्या है, विधायिका क्या है? विधायिका का मतलब होगा जो एक्ट बिल ये सब पास होते हैं वो, कार्यपालिका माने एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव माने जो उसे संपन्न कराते हैं, ठीक है। जैसे आप देखते होंगे, आप गांव का प्रधान ले लीजिए, गांव का प्रधान भी एक हिसाब से आपका एग्जीक्यूटिव है, ठीक है। गांव का प्रधान भी एग्जीक्यूटिव कहलाता है। क्यों? क्योंकि वो जो है, जो विधायिका के अंतर्गत चीजें बनी हुई है कि कि यहाँ पर जो है पंचायती राज सिस्टम होगा और यहाँ पर ये चीजें होंगी, तो वो उन्हीं के अंतर्गत ही काम करता है। समझ गए ना आप। चलिए बढ़ते अगले पॉइंट की तरफ कि नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में रक्षा मंत्री कौन बने। ये पहला शब्द है तो इसीलिए जरूर स्टार मार्क कर लीजिएगा, क्योंकि ये पहला शब्द जो है काफी आप ऐसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं जो बहुत ही थोड़े मतलब एक मीडियम लेवल के एग्जाम्स होते हैं कि पहले गृह मंत्री थे बाद में रक्षा मंत्री बन गए, तो उनका नाम था कैलाश नाथ काटजू, ठीक है। ये इसीलिए मैंने स्टार मार्क किया है क्योंकि ये पहले गृह मंत्री थे और बाद में बन गए और पहले थे ये, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री यानी कि आजादी मिलने के बाद कौन थे? आर के षडमुगम चेट्टी, आर के षडमुगम चेट्टी। ये क्या थे? वित्त मंत्री। वित्त मंत्री माने फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। उसके बाद यहां कह रहा है कि ला-, आ, किस प्रधानमंत्री का विदेश में आकस्मिक निधन हुआ था? आप सभी जानते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री जी थे, ठीक है, जिन्होंने नारा क्या दिया था? जय जवान जय किसान, ठीक है। और ये भी कह रहा है कि अपने प्रधानमंत्री काल में कौन सा एक नेता एक बार भी संसद में उपस्थित नहीं हुआ। देखिए संसद में उपस्थित नहीं हुआ मतलब कि इन्होंने संसद का जो इतने दिन का वो चलता है, आप जानते हैं ना, आपको मैं संसद, इसके बाद मैं आपको संसद ही पढ़ाने वाला हूं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब मेरे हिसाब से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बाद मैं वही लाने वाला हूं। तो पूछ रहा है संसद में नहीं उपस्थित है, संसद में तीन बार चलते हैं, एक तो आपका हो गया बजट, एक मानसून और एक ग्रीष्म, ठीक है। तो तीनों में से किसी में भी उपस्थित नहीं हुए, तो उनका नाम था चौधरी चरण सिंह जी। चौधरी चरण सिंह जी के बारे में आप काफी सुन रहे होंगे, आप अगर, क्योंकि किसान आंदोलन चल रहा है इससे काफी परिचित हैं, आप नहीं जान रहे तो जरूर एक बार आप लोग इनके बारे में जानिए, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही सादगी जीने वाले बहुत ही अच्छे नेता थे। हाँ, बट इनका कार्यकाल बहुत ही कम रहा था, ठीक है, ये भी चीज है। उसके बाद है कि किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है, ये भी क्वेश्चन आपसे बहुत अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, ठीक है। इसीलिए मैं कह रहा हूं ना कि ये जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे प्रश्न बहुत ही सिंपल होते हैं, डायरेक्ट पूछ ले जाते हैं। तो मंत्रिमंडल शब्द किस कहां पर आता है? अनुच्छेद तीन सौ बावन तीन में।
यानी कि अगर आपसे मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग कहां हुआ है संविधान में, तो तीन सौ बावन तीन में, ठीक है। यानी कि जब तीन सौ बावन की बात आएगी तो तीन मतलब मंत्रिमंडल शब्द वहां पर रहेगा, ठीक है। कुछ चीजें आप लोग थोड़ा सा इसे जो जरूरी हो अगर स्टार मार्क मैं किया करूं तो आप लोग कहीं या हो सके मैं पीडीएफ तो आपको दूंगा ही, लेकिन आप कहीं लिख लिया करें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा, इससे आपको रिकॉल करने में आसानी होगी। फिर अगला पॉइंट है, श्वेत पत्र भारत से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज है। श्वेत पत्र बेसिकली व्हाइट पेपर एक होता है, ये आपको मैं संसद वाले में अच्छे से बताऊंगा, बस अभी आप यहां जान लीजिए कि ये एक आधिकारिक दस्तावेज है, ठीक है। आधिकारिक दस्तावेज माने कि ऐसा नहीं है कि ये कुछ सफेद कलर है कि इस वजह से है, नहीं, कलर नाम है श्वेत पत्र, लेकिन एक आधिकारिक दस्तावेज होता है जो संसद में आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर ये बहुत लंबा हो जाए क्योंकि यहाँ पे आपको मैं रिलेशन नहीं बता पाऊंगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे इस पर, बस आप ध्यान धीरज रखिए, कल आपको ये भी पता लग जाएगा। उसके बाद यह है कि संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसके प्रतिवेदन पर आधारित था। यहां पर देखिए जो ये गोपाल स्वामी अयंगर जी थे, यहां पर इन्होंने जो संविधान सभा में ये पार्ट लिए थे, ठीक है। तो यहां कहा था संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन कि मतलब कैसे पुनर्गठन किया जाए, तो ये जो है अयंग, गोपाल स्वामी अयंगर के प्रतिवेदन पर ही मतलब इसे बनाया गया था कि ये जो पुनर्गठन की जो व्यवस्था हो कैसे हो, तो इसके बारे में पूरी बातें कौन बताया था, गोपाल स्वामी अयंगर जी, ठीक है। आप देखेंगे संविधान सभा के जो, जो पूरी थी उसमें सात लोग थे, ठीक है, और सातों लोगों का नाम आपको जरूर याद होना चाहिए, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है। आप देखिए, आप देखिए आज के जो ये मैं पढ़ा रहा हूं इसमें ये चीज अक्सर आता है, बहुत ही कंफ्यूजन होता है। मेरे ख्याल से पढ़ जो रहे होंगे उन्हें मैं कह रहा हूं मैक्सिमम अस्सी परसेंट लोगों को नहीं पता होगा कि ये काउंसिल और कैबिनेट में क्या अंतर होता, कि काउंसिल और कैबिनेट में क्या अंतर होगा, इसके बारे में जरूर जान लीजिए। आप लोग हमेशा जो न्यू वो होता है वो आप ये जानते हैं कि जो कैबिनेट, आप हमेशा कैबिनेट सुनते होंगे, कैबिनेट कैबिनेट कैबिनेट, लेकिन वास्तव में कैबिनेट और काउंसिल में बहुत अंतर होता है। आपको पहले एक बार बताता हूं, फिर उसके साथ साथ आप समझ जाएंगे कि जो कैबिनेट स्तर के मंत्री, राज्य स्तर के मंत्री एवं उपमंत्री, यानी कि अगर आप काउंसिल की बात करते हैं तो उसमें ये भी आते हैं, मतलब अगर आप काउंसिल की बात करें उसमें देखिए कैबिनेट स्तर के मंत्री यानी कैबिनेट मंत्री परिषद के अंतर्गत आता है, आप इस चीज को समझिए। और जिसका वर्णन किसके अंतर्गत किया गया, अनुच्छेद 75। अभी मैंने 74 75, अब मैंने आपको बताया ना कि 75 इस मंत्री परिषद की आत्मा है, एक हिसाब से जान लीजिए, ठीक है। और सैद्धांतिक रूप से मंत्रिपरिषद को संघ की समस्त कार्यपालिका शक्तियां प्राप्त हैं, परंतु मंत्रिमंडल द्वारा इसके कार्यों का निर्धारण किया जाता है। वही देखिए क्या हो गया कि अगर आप देखेंगे संवैधानिक आधार पर, मैं जो कह रहा हूं जो वास्तव में हमारा संविधान जब बना था उस समय की बात को अगर देखें तो जो समस्त कार्यपालिका शक्ति यानी कि जो एग्जीक्यूशन है, ठीक है, वो पूरा जो है मंत्री परिषद के हाथ में है। लेकिन मंत्री परिषद के अंतर्गत कौन आता है, मंत्रिमंडल। अभी आपको ऊपर ही ये जो आप देख रहे हैं मंत्रिमंडल कैबिनेट, या इंग्लिश में लिखा है, इसका हिंदी क्या है, मंत्रिमंडल। तो मंत्रिमंडल जो इसके मंत्री परिषद के अंतर्गत आता है उसके द्वारा निर्धारण किया जाता है। निर्धारण माने यह होता है कि इस चीज को करना है, जैसे सीए बिल लाया गया, आप समझिए, तो वो, वो जो है मंत्री परिषद के अंतर्गत ही हो रहा है, लेकिन निर्धारण कौन कर रहा है? निर्धारण कर रहे हैं मंत्री मंडल वाले। अब मंत्रिमंडल से राजनाथ सिंह जी बैठ गए, अमित शाह जी बैठ गए, मोदी जी बैठ गए, तो वो मंत्रिमंडल हो गया। उन, उस मंत्रिमंडल ने निर्धारण किया कि हमें सीए लाना है, तो सीए आ गया। ठीक है, अब समझिए कि मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद में क्या है। मंत्रिमंडल मंत्री, मंत्रिपरिषद का ही भाग है, लेकिन जो चीजें होंगी वो डिसाइड कौन करेगा? मंत्रिमंडल। ठीक है, आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे। मैंने इसीलिए हर चीज को उदाहरण से और प्रेजेंट करंट गवर्नमेंट से और हर बर्निंग टॉपिक से उस चीज को जोड़ रहा हूं, जिससे आपको समझने में और ज्यादा ज्यादा आसानी हो। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि जो मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए नीतिगत निर्णयों का क्रियान्वयन मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाता है। यही देखिए, अभी मैंने आपसे कहा ना कि सीए लाया गया, किसके द्वारा लाया गया? मंत्रिमंडल द्वारा, लेकिन उसे क्रियान्वयन कौन करेगा? मंत्रिपरिषद। देखिए अभी मैंने जो आपको ऊपर बताया वही पॉइंट यहां पर कह रहा है। ठीक है, ये दोनों पॉइंट को आप मेरे ख्याल से इस एग्जांपल से समझ गए होंगे कि सीए लाया कौन लेकिन करेगा कौन, आप समझ गए ना। चलिए, आप लोग मंत्रिपरिषद समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। अब मंत्रिमंडल की बात करते हैं। देखिए मंत्रिमंडल जो है बेसिकली हमारे संविधान में जो है था नहीं, इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन जो 1978 में अनुच्छेद तीन सौ बावन में मंत्रिमंडल शब्द को जोड़ा गया, जो संविधान के मूल पाठ में नहीं था। यही मैंने आपसे कहा ना कि मंत्रिमंडल एक नया शब्द लाया गया है जो अलग से जोड़ा गया था। क्यों जोड़ा गया था? क्योंकि जब इंदिरा जी की जो सरकार थी तो वहां पर एक किचन कैबिनेट नाम की चीज होती थी। किचन कैबिनेट माने तीन चार लोग मेन होते थे और उन्हीं के डिसीजन पर पूरा चीज चलता था। तो इस स्थिति में के मंत्रिमंडल जैसा शब्द जोड़ा गया। क्यों? क्योंकि इसकी जरूरत थी। समय की जरूरत पर चीजों को जोड़ना गलत नहीं होता। और मंत्रिमंडल से कोई इफेक्ट भी नहीं है, चीजें वही है, बस नाम नया है, बस इतना जान लीजिए। इसमें कैबिनेट स्तर के मंत्री ही शामिल होते हैं। अभी मैंने आपको बताया ना, यहां देखिए मंत्रिपरिषद में सब आ जाते हैं, यहां पर सब आ जाते हैं, मतलब राज्य स्तर के। आपको मैंने बताया ना कि तीन चार तरीके के होते हैं मंत्रिपरिषद में। एक तो आपका कैबिनेट का होता है, एक आपका राज्य स्तर का होता है, एक आपका स्वतंत्र प्रभार होता है, ठीक है, एक और होता है जो आपको पूरी तरीके से जानने को मिलेगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहे। तो इस मंत्रिमंडल में केवल कैबिनेट स्तर के होते हैं। कैबिनेट स्तर माने आप देखेंगे, अगर आप प्रेजेंट गवर्नमेंट देख लो तो कैबिनेट स्तर के ज्यादा पंद्रह या सोलह ही मंत्री होंगे, बाकी आप देखेंगे तो कैबिनेट स्तर के नहीं है, ठीक है, वो अन्य पोस्ट पर है। और देखिए व्यवहारिक रूप में मंत्रिमंडल सदैव मंत्रिपरिषद शक्तियों का ही प्रयोग करता है और मंत्रियों के कार्यों का निर्धारण करता है। मैंने आपसे फिर कहा ना कि ये मंत्रिमंडल ही सब निर्धारित करते हैं और करता कौन है? मंत्रिपरिषद। वही देखिए फिर कह रहा है का, मंत्रिपरिषद की शक्तियों का ही प्रयोग करता है और मंत्री के कार्यों का निर्धारण करता है। समझ गए? ये मैंने बार बार बता दिया, इसमें कुछ नया नहीं है। और नीतिगत निर्णयों को क्रियान्वयन करने का मंत्री पर निर्णय देता है, निर्माण की निगरानी, मतलब वही चीज है, फिर से वही चीज, मतलब जो पॉइंट मैंने आपको यहां बता दिया यही पॉइंट घूम फिर के इन्हीं पॉइंट्स में चल रहा है, ठीक है। तो आपको एक जिस्ट पता लग गया ना, बस जो अलग से जानने लायक चीज थी कि चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया और इसमें केवल कैबिनेट स्तर के अधिकारी होते, सॉरी मंत्री होते हैं, और इसमें कौन कौन होते हैं, कैबिनेट स्तर के भी, राज्य स्तर के भी मंत्री होते हैं, उपमंत्री भी होते हैं, ठीक है। और अनुच्छेद चौहत्तर पचहत्तर के बारे में तो आपको शुरू से बता दे रहा हूं, तो मेरे ख्याल से आप लोग इस पूरे अंतर को बहुत ही अच्छे समझ गए होंगे और इससे ज्यादा तो एक्सप्लेन की भी जरूरत मुझे नहीं लगती, इतने तो आप लोग समझदार हैं, ठीक है। और यहां पर अंतिम में फिर से वही चीज कह रहा है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। देखिए जैसे वहां पर कहा गया था कि जो ये होते हैं वो किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, तो वहां पर सदन कहा गया था ना, सदन, सदन के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो उसी हिसाब से यहां जब लोकसभा के प्रति उत्तरदायी कौन होता है, मंत्रिपरिषद, यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है। इस चीज को आप अच्छे से समझ लीजिएगा, ये सब आपको डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की क्लास को अब यहीं खत्म करते हैं। मेरे ख्याल से आप लोग जो है इसको बहुत ही अच्छे समझ गए होंगे। ये मैंने आपको हर वो पॉइंट्स पे जाके समझाया है जो जरूरत है, और इसको बहुत जरूरी है इस चैप्टर, इसको बहुत अच्छे से पढ़िए क्योंकि इससे प्रश्न आ ही जाते हैं। कई एग्जाम्स मैंने देखा इससे प्रश्न पूछ लिए गए हैं, ठीक है, एक दो प्रश्न आ ही जाते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे आपसे हम पॉलिटिक्स सीरीज में एक नए टॉपिक के साथ, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय, सब खैर।